हरियाणा के मुख्यमंत्री nayab singh saini ने पंचकुला में पिंजौर में एशिया की सबसे बड़ी आधुनिक सेब, फल और सब्जी की मंडी के प्रथम चरण का उद्घाटन किया। nayab singh saini ने किसानों और व्यापारियों के लिए बड़ी सौगातें दी हैं। इस रिपोर्ट में आप देखिए।
पंचकूला में मुख्यमंत्री नायब सिंह ने पिंजौर मंडी का उद्घाटन किया। पिंजौर मंडी एशिया की सबसे बड़ी सेब, फल और सब्जी मंडी है। इस मंडी से किसानों को लाभ मिलेगा, किसानों की आय भी बढ़ेगी। आधुनिक सेब, फल और सब्जी मंडी पिंजौर एशिया की सबसे बड़ी आधुनिक मंडी होगी। अठहत्तर एकड़ क्षेत्र में फैली इस मंडी के निर्माण पर दो सौ बीस करोड़ रुपए की लागत लगी है। प्रथम चरण का निर्माण चौदह करोड़ छियासठ लाख रुपए की लागत से दस एकड़ क्षेत्र में हुआ। सेकेंड फेज का काम जारी है, जो इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस यानी इसी साल पूरा कर लिया जाएगा। सेब, फल एवं सब्जी मंडी पिंजौर में व्यापार को बढ़ाने के लिए फैसला। मंडी में मार्केट फीस एक फीसद से घटाकर शून्य दशमलव पांच फीसद करने की घोषणा। मुख्यमंत्री किसान एवं खेतिहर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना दो हज़ार तेरह को लेकर ऐलान। प्रार्थी की आयु को वर्तमान दस से पैंसठ वर्ष से बढ़ाकर दस से पचहत्तर वर्ष तक करने की घोषणा। सीएम नायब सिंह ने कहा कि इस योजना में किसान और खेतिहर मजदूर पर आसमानी बिजली गिरने से हुई दुर्घटना पर कोई राशि नहीं दी जाती थी। अब सरकार द्वारा आसमानी बिजली गिरने से होने वाली दुर्घटनाओं को भी इस योजना में शामिल किया गया। अटल किसान मजदूर कैंटीन योजना के अंतर्गत प्रदेश में दस रुपए प्रति थाली किसानों मजदूरों को रियायती दर से वर्ष भर भोजन होगा उपलब्ध। इसके लिए प्रदेश की सौ मंडियों में कैंटीन खोलने का निर्णय। अब तक अड़तालीस मंडियों में कैंटीन शुरू भी हो चुकी है, बाकी मंडियों में भी इसे जल्द खोला जाएगा। मुख्यमंत्री ने सभी फल सब्जी पर एच आर डी एफ समाप्त करने का ऐलान किया। विवादों का समाधान योजना को तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस तक बढ़ाने की घोषणा।
हमने मंडियों में किसान अटल किसान मजदूर कंटीन योजना के तहत अड़तालीस मंडियों में कंटीन की सुविधा भी शुरू की है, जिसका जिक्र भी अभी हमारे मंत्री महोदय ने किया है कि वहां पर जो श्रमिक हैं या हमारे जो किसान हैं जो वहां पर अपनी फसल लेकर के आते हैं, उनको दस रुपए में भरपेट भोजन देने का काम भी ये हमारी सरकार कर रही है।
सीएम नायब सिंह ने हरियाणा राज्य कृषि विपणन बोर्ड पंचकूला द्वारा जिला करनाल के गांव सग्गा में करीब नौ करोड़ की लागत से बनने वाली नई अनाज मंडी के निर्माण कार्य और जिला कुरुक्षेत्र की बाबैन अनाज मंडी की विभिन्न मूलभूत सुविधाओं को सुचारू रूप से बनाए रखने के लिए छह करोड़ उनहत्तर लाख रुपए से खास तौर पर मरम्मत के कार्य का शिलान्यास किया।
मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कहा कि हरियाणा की विभिन्न मंडियों में साल भर में औसतन दो सौ दस लाख क्विंटल फल और सब्जियों की आवक होती है। इस मंडी के बनने से कारोबारी फल और सब्जियों की खरीद बिक्री इसी मंडी में कर सकेंगे। इस क्षेत्र के किसानों को लाभ मिलेगा। मंडी चंडीगढ़, पंचकूला और मोहाली और उत्तरी क्षेत्र की जरूरतों को पूरा करेगी।
ये हमारे लिए बड़े खुशी की बात है। हरियाणा में मंडियों में साल भर के अंदर लगभग दो सौ दस लाख क्विंटल फल और सब्जियों का आवागमन होता है।
मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कहा कि हमने किसानों के हितों को सर्वोपरि रखा है, जिसके नतीजतन प्रदेश का खाद्यान्न उत्पादन बढ़कर वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में एक सौ चौरासी लाख बत्तीस हजार मीट्रिक टन हुआ। गर्व की बात है कि हरियाणा प्रदेश का केंद्रीय खाद्यान्न भंडार में योगदान देने में दूसरा नंबर है। किसानों की फसलों को मौसम की अनिश्चितताओं से बचाने के लिए मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना शुरू करने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य है।
आज हमारा किसान खाद्यान्न उत्पादन बढ़ा करके वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में एक सौ चौरासी लाख बत्तीस हजार मीट्रिक टन का उत्पादन हमारा किसान कर रहा है। हरियाणा आज केंद्रीय भंडारण में दूसरे स्थान के ऊपर अपना योगदान वो दे रहा है।
मुख्यमंत्री नायब सिंह ने बताया कि प्रदेश में इजरायली तकनीकी पर आधारित नवीनतम प्रौद्योगिकियों को प्रदर्शित करने के लिए सात सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी बनाए गए हैं। दो पर काम जारी है। करनाल में महाराणा प्रताप के नाम पर एक बागवानी विश्वविद्यालय स्थापित किया गया। हरियाणा के कुल फसली क्षेत्र के लगभग सात प्रतिशत में बागवानी भी होती है। नायब सिंह सरकार का लक्ष्य है दो हज़ार तीस तक बागवानी के अधीन क्षेत्र को दोगुना करके बाईस लाख एकड़ करने और उत्पादन को तीन गुना करना है। हरियाणा की नायब सिंह सरकार समाज के हर वर्ग की जरूरतों को ध्यान में रखती है। सरकार किसानों की आय बढ़ाने का भी लगातार प्रयास करती रही है और इसका फायदा भी किसानों को, छोटे व्यापारियों को लगातार मिलता रहा है। Bharat चौबीस के लिए चंडीगढ़ से डॉक्टर थानेश्वर शर्मा की रिपोर्ट।